Hello friends, welcome to Learning Himachal. आज के सेशन में हम Modern history के कुछ MCQs जो है वो डिस्कस करेंगे। आपके साथ डिटेल में डिस्कशन होगी तो आपके लिए एक्सप्लेनेशन जो है वो इम्पोर्टेंट रहेगी। इन MCQs को सुनते हुए अगर आपको ऐसा लगे कि कोई पॉइंट आपको नहीं पता है तो आप साथ-साथ में अपने शॉर्ट नोट्स जो हैं वो बना सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, in which year Sabarmati Ashram was established? 1914, 1915, 1916, 1917। तो साबरमती आश्रम के बारे में अगर हम बात करें तो साबरमती आश्रम को ही हम गांधी आश्रम भी कहते हैं। इसी आश्रम को हम हरिजन आश्रम के नाम से जानते हैं। इसी आश्रम को हम सत्याग्रह आश्रम के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये आश्रम जो है कहाँ पर है? तो गुजरात के अहमदाबाद में साबरमती आश्रम है। तो हमें लगता है कि साबरमती रिवर ठीक है गुजरात में है तो हमेशा से साबरमती रिवर के बैंक पर ही ये आश्रम बनाया गया था, तो ऐसा नहीं है। ये जो आश्रम है आपका साबरमती आश्रम, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई 1915 में गांधी जी के एक फ्रेंड थे आपके जीवनलाल देसाई जी, उनका बेंगलो था, वहाँ पर सबसे पहले ये साबरमती आश्रम जो है 1915 में इस्टेब्लिश किया गया और वहाँ से रीलोकेट कराया गया था साबरमती रिवर के बैंक पर 1917 में, ठीक है। तो आपको दो डेट्स याद रखने हैं, 1915 में इस्टेब्लिश हुआ और रीलोकेट कराया गया था कहाँ पर? अ, साबरमती रिवर के बैंक पर 1917 में, ठीक है। कहीं कहीं पर इस्टेब्लिशमेंट का ईयर 1916 भी दिया है, तो आपको ध्यान में रखनी है चीज़ें, ठीक है। और ये वही आश्रम है जहाँ से दांडी मार्च जो है वो स्टार्ट हुई थी नाइनटीन थर्टीन थर्टी में, ठीक है। 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से ही दांडी यात्रा जो है वो स्टार्ट हुई थी। तो इतनी सारी बातें हमें साबरमती आश्रम के बारे में ध्यान में रखनी है, ठीक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारे पास आता है ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, Who was the first Indian to get elected in House of Commons? Bhikaji Cama, J R D Tata, Dadabhai Naoroji, Dinshaw Dulchi Bachcha. तो दादा भाई नौरोजी, ये हाउस ऑफ कॉमन कहाँ, लंदन की बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर दादा भाई नौरोजी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो ये हमारे एग्जाम्स जो हैं हिमाचल के एग्जाम्स, वहाँ पर पर्सनैलिटीज़ से बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाते हैं। तो आज इस क्वेश्चन में हम दादा भाई नौरोजी के ऊपर बहुत सारे फैक्ट्स जो हैं उनको रिवाइज़ कर लेते हैं, उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो हमारे दादा भाई नौरोजी की अगर हम बात करें तो इनको हम एक और नाम से भी जानते हैं। कौन, क्या टाइटल है? Grand old man of India, ठीक है। किसके लिए यूज़ किया? दादा भाई नौरोजी के लिए। इनको और एक टाइटल भी या टाइटल तो क्या, लेकिन इनको अनऑफिशियल एम्बेसडर ऑफ इंडिया ऐसा करके भी जाना जाता है, ठीक है। एक grand old man of India and एक अनऑफिशियल एम्बेसडर ऑफ इंडिया। तो दो चीज़ें इनके बारे में ये हो गई। अब ये जो सभी को पता होगा कि महात्मा गांधी के मेंटोर कौन थे, गोपाल कृष्ण गोखले जी, हम सभी को पता है। लेकिन गोपाल कृष्ण गोखले जी के मेंटोर कौन थे? दादा भाई नौरोजी जी, ठीक है। जो हाउस ऑफ कॉमन की बात हो रही है लंदन में 1892 से 1895 के बीच में ये हाउस ऑफ कॉमन में इलेक्ट हुए थे, ठीक है। एमपी इलेक्ट हुए थे लंदन में अठारह सौ बानवे से लेकर अठारह सौ नाइन्टी फाइव में, ठीक है। इनके बारे में कुछ और फैक्ट अगर हम देखें तो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन 1866, 1866, ठीक है, इंडिया ईस्ट इंडियन एसोसिएशन की इस्टेब्लिशमेंट या उसके फाउंडर कौन थे? दादा भाई नौरोजी जी। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है एग्जाम में। अगर हम लंदन इंडियन सोसाइटी 1865 की बात करें, इसके फाउंडर कौन थे? दादा भाई नौरोजी जी। एक और है ज्ञान प्रसारक मंडली, तो ज्ञान प्रसारक मंडली के फाउंडर कौन थे? हमारे दादा भाई नौरोजी जी। 1874 में ये दीवान थे कहाँ के? बड़ौदा के। तो इतनी सारी बातें दादा भाई नौरोजी के बारे में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये हमको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब हम सबको पता है कि ए ओ ह्यूम जिन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस को को फाउंड किया था, लेकिन दादा भाई नौरोजी जो थे वो को फाउंडर थे उनके साथ में, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस के। तो अब इंडियन नेशनल कांग्रेस, ये जो कांग्रेस वर्ड है हमेशा से इंडियन नेशनल कांग्रेस नहीं था, पहले इसको इंडियन नेशनल यूनियन था ये, ठीक है। लेकिन ये जो कांग्रेस वर्ड है इसको प्रपोज किया, ये जो लेकर आए, ये दादा भाई नौरोजी ही लेकर आए थे, ठीक है। तो इतनी बातें हमें दादा भाई नौरोजी के बारे में पता चल गई और ये भी पता चल गया कि कांग्रेस के founder, one of the founding member भी थे, ठीक है। कांग्रेस वर्ड भी इन्होंने ही दिया था। अब इनके बारे में कुछ और बातें याद रखें तो इंडियन नेशनल कांग्रेस में थ्राइस, तीन बार ये जो है वो प्रेसिडेंट बने थे। कौन कौन से ईयर में? 1886 में पहली बार बने, जो कांग्रेस का सेकंड सेशन था 1886 का, 1886 का, वहाँ पर प्रेसिडेंट कौन थे? दादा भाई नौरोजी जी। दूसरी बार ये प्रेसिडेंट बने थे 1893 में और तीसरी बार बने थे 1906 में, जहाँ पर इन्होंने सबसे पहले कांग्रेस में स्वराज की डिमांड की थी। कौन सा सेशन था? 1906 का सेशन। प्रेसिडेंट कौन थे? दादा भाई नौरोजी। तो तीन बार ये कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने, कब कब? 1886 में, 1893 में एंड 1906 में, ठीक है जी। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो इनके इनके एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, poverty and un British rule in India. इन्होंने ये जो बुक है ये लिखी थी poverty and un British rule in India. तो इससे एसोसिएटेड कौन है? दादा भाई नौरोजी जी। इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी दी, ड्रेन ऑफ वेल्थ। अब ये क्या ड्रेन ऑफ वेल्थ क्या है, तो इसमें इन्होंने क्या कहा कि जो इंडिया की जो भी वेल्थ है ना वो ड्रेन होके कहाँ जा रही है, लंदन जा रही है। कैसे? तो इन्होंने बताया कि जैसे ये poverty and un British rule in India ये जो बुक है इन इसमें इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ की बात करी थी। और क्या क्या पॉइंट्स इन्होंने बताए कि जैसे फ्री ट्रेड है इंडिया में फॉरेन फॉरेनर्स के लिए उस टाइम पे था, ठीक है, ब्रिटिश जब रूल कर रहे थे तो उनके लिए टैरिफ कोई नहीं, भारत का जो रॉ मटेरियल है भर भर कर इंग्लैंड जा लंदन जा रहा है, है ना, यहाँ का रॉ मटेरियल भर भर कर लंदन जा रहा है, वहाँ पर बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ हैं, इंडिया में नहीं है फैक्ट्रीज़, ठीक है, फैक्ट्रीज़ कहाँ है, लंदन में। वहाँ से भारत का रॉ मटेरियल चला गया कच्चा माल लंदन, और वहाँ पर बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ हैं, वहाँ पर प्रोडक्शन हो रही है और फिनिश्ड प्रोडक्ट बन रहा है। अब वो फिनिश्ड प्रोडक्ट बन के कहाँ आ रहा है, वापस भारत में आ रहा है। तो भारत की मार्केट को इन्होंने यूज़ किया ब्रिटिशर्स ने, और जो सामान बेचकर जो पैसा आया वो भी इंडियंस के पास नहीं है, वो भी ब्रिटिशर्स के पास जा रहा है, ठीक है। इसके कारण इन्होंने बोला ड्रेन ऑफ वेल्थ। दूसरा क्या बताया इन्होंने दादा भाई नौरोजी जी ने, जो इंडिया में ब्रिटिशर्स का जो भी एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा है, जो इतनी हाई पेड एडमिनिस्ट्रेटर्स की जॉब है, जो इंडिया से सारी की सारी सैलरी जो है वो इंडियन ट्रेजरी से जा रही है उनको, इसके लिए इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ बोला। जो भी ब्रिटिशर्स जो हैं वो इतने सारे उन्होंने वॉर लड़े, तो वो वॉर एक्सपेंडिचर कहाँ से जा रहा है, तो वो जा रहा था, तो वो इंडिया की ट्रेजरी से जा रहा है, ठीक है। तो इसके लिए इन्होंने बोला कि ड्रेन ऑफ वेल्थ हो रहा है, ठीक है। तो ड्रेन ऑफ वेल्थ किसने दी ये थ्योरी, ये दादा भाई नौरोजी ने दी। और कौन सी बुक एसोसिएटेड है इनके साथ में, poverty and un British rule in India. इनके और काम और कौन कौन से इनके वर्क थे, तो एक आ, ये बेसिकली पारसी थे, ठीक है। तो रस्त रस्त गफ्तार 1854 में एक गुजराती न्यूज़पेपर इन्होंने स्टार्ट किया। अगर हम वॉइस ऑफ इंडिया न्यूज़पेपर की बात करें तो उसको स्टार्ट करने वाले कौन थे, दादा भाई नौरोजी। इसके अलावा आपके condition of condition of India हो गई या पॉवर्टी ऑफ इंडिया हो गई, ये सारे काम जिनमें इन्होंने लिबरल आइडियाज़ को कहीं ना कहीं प्रमोट करने की बात की, तो ये सारे के सारे वर्क जो है वो दादा भाई नौरोजी से ही रिलेटेड हैं, ठीक है। तो इतनी सारी बातें जो है हमें ध्यान में रखनी है। एक और पॉइंट इनके लिए याद रखना है कि जैसे इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी दी थी, तो उसको एक रिकॉग्नाइज करने के लिए एक royal commission of on Indian expenditure जो है वो 1896 में उसको भी फाउंड किया था दादा भाई नौरोजी ने। और इस कमीशन में इन्होंने मतलब रिकॉग्नाइज किया कि फाइनेंशियल कराया कि फाइनेंशियल बर्डन है इंडिया इंडिया के ट्रेशरी के ऊपर ब्रिटिशर्स का, ठीक है। तो royal commission on Indian expenditure ये भी किससे एसोसिएटेड है? दादा भाई नौरोजी से ही एसोसिएटेड है, ठीक है। तो ये इतना डिस्कशन हमने किया है दादा भाई नौरोजी के बारे में। ये सारे के सारे पॉइंट्स किसी ना किसी तरह से किसी ना किसी क्वेश्चन के फॉर्म में पूछे जाते हैं कि जैसे दादा भाई नौरोजी के बारे में अगर इनके बात करें तो ये इनका बर्थ जो है वो 1825 में हुआ था और 1917 में इनकी डेथ हो गई थी। दादा भाई नौरोजी एक प्रोफेसर थे, है ना, मैथमेटिक्स के प्रोफेसर थे, फिलोसफ फिलोस फिलोसफी पढ़ाते थे, बिजनेसमैन थे, एक इकोनॉमिस्ट भी थे और फ्रीडम फाइटर तो थे ही थे, ठीक है। तो इतनी सारी जो बातें हैं ये हमें दादा भाई नौरोजी के बारे में ध्यान में रखनी है। जब भी, भी लंदन में इंडियंस के इंटरेस्ट को प्रमोट करने की बात आएगी तो हमारे दिमाग में एकदम से दादा भाई नौरोजी आ जाने चाहिए, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर था ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है हमारा, which among the following is not correct about B D Savarkar. तो अब बात किन के बारे में हो रही है? बी डी सावरकर के बारे में। तो दो पर्सनालिटीज़ हमारी जो हैं वो अच्छे से डिस्कस हो जाएंगी आज के सेशन में। He is considered a central figure in figure in the Hindu nationalist movement. Second statement है, he supported and took part in the Quit India struggle in 1942। Our third statement is he founded a revolutionary organization called Mitra Mela. और लास्ट स्टेटमेंट है, he was one of those accused in the assassination of Mahatma Gandhi. और हमारे से क्या पूछा है? नॉट करेक्ट, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी है। तो बी जो स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट नंबर बी, हमें लगेगा कि इन्होंने तो अब बी डी सावरकर हैं तो ये फ्रीडम फाइटर है, तो इन्होंने क्या बोलते क्विट इंडिया स्ट्रगल को जो वो सपोर्ट किया होगा, लेकिन इन्होंने अपोज किया था क्विट इंडिया स्ट्रगल को। ये हम डिस्कस करेंगे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ये इन्होंने सपोर्ट नहीं किया था, अपोज किया था। अब बी डी सावरकर जी के बारे में अगर हम जानें तो जब भी बी सावरकर जी के बारे में कुछ भी आए, क्वेश्चन आए, तो हमें सबसे पहले ध्यान में आना एक वर्ड कौन सा? हिंदुत्व। हिंदुत्व यानी कि हिंदू नेशन, हिंदू राष्ट्र की बात जिन्होंने बढ़ चढ़ कर की, जिन्होंने हिंदुत्व वर्ड को बढ़ चढ़ कर प्रमोट किया, कौन थे वो? वो थे बी डी सावरकर जी, ठीक है। अब बी डी सावरकर जी विनायक विनायक दामोदर सावरकर जी हमारे, ठीक है। तो ये बी डी सावरकर जी ये फाउंडर थे मित्र मेला के, जो कि एक सीक्रेट सोसाइटी थी, 1899 में फाउंड हुई थी। बाद में इस जो ये मित्र मेला है सीक्रेट सोसाइटी जो रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ कर रहे थे, है ना, तो ये एक रिवोल्यूशनरी थे। तो मित्र मेला जो है एक सीक्रेट सोसाइटी 1899 में इन्होंने फाउंड की थी। तो ये जो मित्र मेला है इसको फिर बाद में मर्ज कर दिया था अभिनव भारत के साथ में 1904 में, ठीक। तो हिंदू ये जो मित्र मेला के फाउंडर थे और बाद में मित्र मेला को अभिनव भारत में मर्ज कर दिया, तो रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ से काफ़ी ज़्यादा जो है वो एसोसिएटेड थे। अब इनके बारे में ये दो बातें तो हमने ध्यान में रख ली। आगे की बात करें तो जैसे हिंदुत्व वर्ड को बहुत प्रमोट कर रहे थे, तो जो हिंदू महासभा जो कि फाउंड हुई थी 1915 में, उसके प्रेसिडेंट भी रहे ये बी डी सावरकर जी, ठीक है। तो ये, लेकिन फाउंडर कौन थे आपके हिंदू महासभा के? उसके फाउंडर थे मदन मोहन मालवीय जी। हम कर रहे हैं बात प्रेसिडेंट की, तो हिंदू महासभा के प्रेसिडेंट रहे थे बी डी सावरकर जी और इन्होंने हिंदू इंटरेस्ट को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया, हिंदू कल्चर, हिंदू रिलीजन की बात की, ठीक है। तो हिंदुत्व की बात जब भी आएगी तो बी डी सावरकर का ध्यान हमें आना चाहिए। अब जैसे ये आ, मित्र मेला जो सीक्रेट सोसाइटी है, तो इन्होंने रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ में बहुत पार्ट किया, ब्रिटिशर्स का क्रिटिसिज्म बहुत किया, तो इन्हीं रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ के चलते ही इनको लाइफ इम्प्रिजनमेंट दी थी, पचास साल की सज़ा हुई थी इनको। कहाँ की काला पानी की सज़ा अंडमान में जो है, कहा जाता है कि वहाँ से इन्होंने बहुत सारे मर्सी पिटिशंस जो हैं ब्रिटिशर्स को भेजे, ठीक है। बहुत सारे सीरीज़ ऑफ मर्सी पिटिशंस जो हैं वो इन्होंने भेजे ब्रिटिशर्स को, दया याचिकाएँ भेजी, जिसके बाद 1924 में इनको जो है वो इस कंडीशन के ऊपर रिलीज़ किया गया कि आप जो है वो ब्रिटिशर्स का अब क्रिटिसिज्म नहीं करोगे, ठीक है। तो 1924 में इनको रिलीज़ कर दिया गया था, ठीक है। बी डी सावरकर जी ने ही 1857 का जो रिवोल्ट है उसको Indian war, India war of independence कहा था। इंडियाज़ वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस किसने कहा था 1857 के रिवोल्ट को? बी डी सावरकर ही थे हमारे। अब इनके बारे में ये जो स्टेटमेंट है कि इन्होंने क्विट इंडिया मूवमेंट को सपोर्ट नहीं किया था, अपोज किया था, तो इनके बारे में हमें और बात ध्यान में रखनी है कि बी डी सावरकर जी ऐसी पर्सनैलिटी थे जिन्होंने टू नेशन थियोरी को जो है वो सपोर्ट किया था, है ना। इन्होंने टू नेशन थ्योरी को जो है वो सपोर्ट किया था और इसी के चलते इन्होंने मुस्लिम लीग के साथ में ये कोलिशन में आ गए थे, उनके साथ हाथ मिला लिया था। टू नेशन थ्योरी को सपोर्ट कर रहे थे, क्यों? क्योंकि हिंदू राष्ट्र को जो है वो ये प्रमोट कर रहे थे, ठीक है। तो इसी के चलते इन्होंने जो है वो क्विट इंडिया स्ट्रगल को जो है वो अपोज किया था। इतनी बात हमें बी डी इसके बी डी सावरकर जी के बारे में ध्यान में रखनी है। अब इनके अगर इनके बारे में और ध्यान में रखें, जैसे हिंदू नेशनलिस्टिक मूवमेंट के बारे में, में कि ये सेंट्रल फिगर थे, जो फिगर थे तो थे। मित्र मेला वाली स्टेटमेंट भी हमने देख ली कि ये रिवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन जो थी इनके फाउंडर थे। अब एक स्टेटमेंट हमको और ध्यान में रखनी है कि महात्मा गांधी का जो असासिनेशन हुआ था तो इनको भी एक्यूज़ किया गया था, वन ऑफ द एक्यूज्ड ये भी थे बी डी सावरकर जी, लेकिन बाद में क्या हुआ कि इनके खिलाफ में कोई फुल प्रूफ एविडेंसेस नहीं मिले तो बात बनी नहीं, ठीक है। तो इनको भी जो है वो एसोसिएट किया जाता है महात्मा गांधी के असासिनेशन के साथ में। इनका एक और हम वर्क ध्यान में रख सकते हैं कि जो मोपला रेवेलियन हुआ था उसके ऊपर इन्होंने नोवेल लिखा था, ठीक है। तो बी डी सावरकर जी और दादा भाई नौरोजी, दो पर्सनैलिटीज़ जो हैं वो हमने अच्छे से डिस्कस की हैं। इनके ऊपर बार बार क्वेश्चंस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हमको ये सारे के सारे पॉइंट्स जो हैं इनको नोट कर लेना है, है ना, और बार बार इनको रिवाइज करना है। तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर था ऑप्शन नंबर बी। हमारा अगला क्वेश्चन है, who among the following leaders led the revolt of 1857 in Sambalpur, ठीक है। देवी सिंह, सुरेंद्र साई, सोनाजी पंत, कदम सिंह। तो सबलपुर रीजन नाम से लगेगा कि यूपी में आता है कहीं, लेकिन नहीं, ये ट्राइबल एरिया था। कहाँ से ईस्ट में अगर हम जाएं इंडिया के ईस्ट में तो उड़ीसा में जो आता है, प्रेजेंट उड़ीसा में ट्राइबल रीजन, ठीक है, संभलपुर एरिया। तो वहाँ पर क्या हो रहा था कि ब्रिटिशर्स जो है ये ट्राइबल रीजन्स उनके इंटरनल अफेयर्स में बहुत इंटरफेरेंस बढ़ गई थी। तो वहाँ पर जो है सबलपुर एरिया में सुरेंद्र साई जी, उन्होंने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में रिवोल्ट किया। इन्होंने गुरिल्ला वॉरफेयर की टेक्निक्स जो है वो यूज़ की और एट द एंड लेकिन फिर इन्होंने जो है वो सरेंडर कर दिया था ब्रिटिशर्स को, ठीक है। तो हमें ध्यान, हम मेन मेन लीडर्स को तो ध्यान में रखते हैं कि लखनऊ में कौन था या दिल्ली से कौन थे एसोसिएटेड, लेकिन ये सबलपुर रीजन से एसोसिएटेड कौन थे, सुरेंद्र साई। तो ये क्वेश्चन हमको ध्यान में रखना है, ठीक है। हमारे पास हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज का, Who among the following personalities founded Poona Seva Sadan in 1909 में, 1909 में पूना सेवा सदन जो है वो किसने फाउंड किया था? जी के देवधर जी, रामाबाई रानाडे, गोपाल कृष्ण गोखले, बहराम जी मालाबारी। तो देखिए एक था पूना सेवा सदन और एक था सेवा सदन।
दो अलग अलग ये ऑर्गेनाइजेशंस हैं और दोनों एसोसिएटेड हैं अलग अलग पर्सनैलिटी से, तो इसमें हमको क्या हो सकता है, कंफ्यूजन हो सकती है। तो हमको ध्यान में रखना है जो पूना सेवा सदन था 1909 वाला, इनको इनके फाउंडर थे जी के देवधर जी, और इनके साथ में को फाउंडर कौन थे, रामाबाई रानाडे, जो एम जी रानाडे की वाइफ थी, ठीक है। इन्होंने वेलफेयर ऑफ विमेन के लिए बहुत सारा काम किया इस पूना सेवा सदन जो ऑर्गेनाइजेशन है इसके अंडर। तो इसके फाउंडर थे जी के देवधर जी। लेकिन जो सेवा सदन था, सेवा सदन, ये पूना सेवा सदन है, है ना, और एक सेवा सदन था, तो वहाँ वो वाला ऑप्शन भी दिया हुआ है कि ये डी वाला ऑप्शन जो बी एम मालावारी थे उन्होंने सेवा सदन जो वो फाउंड किया था, और ये सेवा सदन जो बी एम मालावारी ने फाउंड किया था ये फाउंड हुआ था 1885 में, कहाँ पे, बॉम्बे में। तो पुणे वाला जो है वो एसोसिएटेड है जी के देवधर जी के साथ में, और जो बॉम्बे वाला है वो एसोसिएटेड है हमारा बी एम मालावारी के साथ में। तो दोनों ही कंफ्यूजिंग है, मिक्स हो सकते हैं, तो हमको ध्यान में रखने हैं दोनों के दोनों। अब जो ये बी एम मालावारी था उन्होंने चाइल्ड मैरिज के अगेंस्ट में बहुत आवाज़ उठाई थी, ठीक है। तो ये जो पूना सेवा सदन है 1909 का, इससे एसोसिएटेड है जी के देवधर जी और साथ में रामाबाई रानाडे जी, ठीक है। और इन्होंने विमेन वेलफेयर के ऊपर जो है वो काम किया था। तो आज के सेशन में हमने पांच क्वेश्चंस जो है वो डिस्कस किए हैं, और उनमें से मोस्ट इम्पोर्टेंट कौन से थे, आपके दादा भाई नौरोजी वाला और बी बी डी सावरकर जी वाला। तो ये आपको जो है वो पॉइंट्स जो है वो ध्यान में रखने हैं। अब मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।